जी जनाब, आपका इस्तकबाल है। राज सिंह साहब यार मत जुड़ो ना यार, इतना बोलने के बाद मेहनत करने कराते हो आप लोग। क्या है यार कसम से। जी, want to be ex Muslim साहब, इस्तकबाल है आपका।
साहिल भाई बहुत जी साहिल भाई साहिल भाई शुक्रिया। बहुत मुश्किल से बात हुई है बस मुझे दस मिनट पाँच मिनट चाहिए।
जी जनाब।
पाँच दस मिनट भी बहुत बोल दिया अभी बस तीन मिनट में आपसे बात करूँ।
आप मोमिन है सर?
जी हाँ जी हाँ मोमिन हूँ।
कुछ पढ़ के सुनाइए, सूरह फातिहा, दरूद, कुछ सुना सकते हो?
भाई मैं जहाँ हूँ वहाँ मैं नहीं पढ़ सकता हूँ इसी वजह से बोल रहा हूँ।
ओके।
मैं आपको तीन दो तीन मिनट दीजिए मैं फ्रेश होके निकल रहा हूँ। वैसे ही।
फ्रेश होके निकल रहे हो?
जी।
अच्छा अच्छा <laughs> ऐसी जगह से भी ज्वाइन कर रहे हो? हार्ड है यार, हमारे मोमिन भाई लोग भी हार्ड है।
नहीं यार मतलब
फ्रेश
भाई आपको इधर से सुनना अच्छा लगता है ना?
जल्दी ज्वाइन नहीं हो पाते हैं ना इसलिए ट्राई करते रहते हैं कहीं से भी।
मैंने सुना है नापाक चीजों को नापाक जगह से सुनो। चलो ठीक है एक मिनट आता हूँ मैं।
जी जी। इवेंजलिन समंता कह रही है Sahil don't get rid of Islam the con डेस वोल्ट। ये इसका मतलब इवेंजलिन मुझे रियली नहीं पता, लेकिन आपके सुपर चैट का बहुत बहुत शुक्रिया। एसएसआर जी कह रही हैं का सुपर स्टिकर आया, बहुत बहुत शुक्रिया। चलिए हमारे साथ एक मोमिन भाई है, मोमिन है या पता नहीं, समीर खान साहब मोमिन है आप? समीर खान साहब मोमिन है आप? समीर खान साहब मोमिन है आप? अरे समीर खान साहब कुछ बोलोगे? समीर खान साहब कुछ बोलोगे जनाब?
हाय साहिल भाई।
इतना टाइम लगा दिए, मोमिन है सर आप?
नहीं।
क्यों ऐसी हरकत करते हो यार? आप सुने थे हर स्ट्रीम में सुनते हो, मैं मना करता हूं नहीं जुड़ना है।
आपका जादू ही अलग है सर।
अच्छा, ओए होए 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 होए,
क्या करोगे?
जादू के चक्कर में हम हमारे ही जो क्या कहते हैं उसको, आ, आ, हमारी बातों का ही इनकार कर दोगे जादू के चक्कर में।
आपका क्या क्या करोगे? दो चार गाली दे दो सर।
अच्छा, फिर भी नहीं जाओगे, फिर भी जुड़ोगे?
नहीं, मैं चला जाऊंगा सर, चला जाऊंगा सर, गाली दे दो बस।
<laughs> मेहरबानी करके मेहरबानी करके चले जाओ।
बस big fan of you sir, big fan of you sir.
Okay भाई।
Thank you sir, thank you. कोई दिक्कत नहीं, किक आउट कर दो सर, किक आउट कर दो।
हाँ, चल। अरे क्यों किक ऑफ करा रहे हो यार, कुछ चले जाओ।
ले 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 दे करके जुड़ पाते हैं सर।
ले
क्या करोगे?
तरीका अपनाना पड़ता है आपसे बात करने का, आपसे वो करने का, क्या करोगे? किक आउट कर दो सर प्लीज.
ठीक है, चलो।
Respect sir.
Okay.
Okay sir.
Okay.
Okay.
<laughs> बंदा बोल रहा है गाली दे दो चलेगा।
कितने लोगों की आंखें खोला साहिल भाई आपने?
ओए होए होए होए!
कितने लोगों की आंखें खोला?
बोलता है बोलता है गाली दे दो चलेगा।
सुन रहे
<laughs>
सुन रहे हैं साहिल भाई मेरे को?
हुँ। सुन रहा हूँ।
कितने लोगों कितने लोगों के आ- आंखें खोले आपने? मैं- हम लोगों तो अ, गोरे लोगों को खराब कहता था, बुरा भला कहता था, वो लोग नंगा घूमता है, वो लोग वो लोग कॉन्ट्रैक्ट मैरिज करता है, लेकिन इस्लाम में भी मुता जैसे घटिया हरकतें हैं।
हाँ। हाँ। हाँ।
ये बात सुन के तो क्या बोलता हूँ।
हुँ। सही बात है। खुशी व्लॉग्स के लिए thanks for हाँ, 1 मिनट हाँ, आरपीएस जी।
सा- साहिल भाई।
खुशी व्लॉग्स के लिए thanks for saving my life and others. I love you Sahil. Thank you Khushi ji. ABCDEFGH member बने हैं, बहुत-बहुत शुक्रिया ABCDEFGH। अच्छा हुआ आगे पूरा नहीं लिखा आपने। यार इवेंजलिन समंता कह रही हैं Sahil you are the don so please get rid of Islam the con. बहुत बहुत शुक्रिया इवेंजलिन जी आपके मैसेज का, आपके कंट्रीब्यूशन का। मैं इंतजार कर रहा हूं हमारे मोमिन भाइयों का, कहां चले गए आज सब मोमिन भाई? कौन आके बताएगा कि वालेकुम सलाम, कौन आके बताएगा कि रसूलुल्लाह के कितने प्यारे प्यारे अमल थे?
अस्सलाम वालेकुम।
कौन बताएगा, कौन रसूलुल्लाह को डिफेंड करेगा?
साहिल भाई। जी साहिल भाई, मैं कुछ दिनों बाद फाइनेंशियली प्रॉब्लम है, मैं भी मेंबरशिप ले लूंगा आपका चैनल का। फाइनेंशियली प्रॉब्लम चल रहा है।
Thank you sir. जी जी।
नहीं भूले ना आप, भूले ना बाद में मैं नहीं भूले ना मेरे को। <laughs> इसलिए मेंबरशिप ले लूंगा।
ओके, अरे नहीं भूलेंगे आपको। चलिए जी जी कोई नहीं। सैयद सैयद साहब जुड़े हैं।
सर एक ये जो जी सर।
सै-, सैयद साहब आपका इस्तकबाल है। यार कोई नॉन मोमिन प्लीज ना जुड़ो यार, हद है यार, क्या करूं मैं यार। भाई देखो इतना बोलने के बाद। जी सैयद साहब।
हाँ भाई, आप बहुत अच्छा काम कर रही है, आप एक्सपोज कर रही है हरामज़ादा जो ऐसे ऐसी-ऐसी बातें इस्लाम से लगा दिए हैं। अ, आप बहुत
लगा दिए नहीं, ये रसूलुल्लाह की बातें हैं सैयद साहब, ये रसूलुल्लाह की बातें हैं।
हाँ, ठीक ठीक है ठीक है ठीक है। अ, मैं बताता हूँ ये मुद्दा क्या होता था ये अ, इस्लाम से पहले भी प्रैक्टिस करते थे लोग।
हम्म।
आपको बताता हूँ क्या खाली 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 ये जो है सो पूरे वर्ल्ड में प्रैक्टिस करते थे।
हाँ ठीक है, तो
जब लोग जो है सो त सुनिए एक सेकंड दीजिए।
हाँ, तो
अ, सब लोग जो है सो अ, हिंदुआ भी है, क्रिश्चियन ये सब प्रैक्टिस करते थे, समझे ना?
हाँ।
ये प्रैक्टिस इसलिए होती थी जब आप बिज़नेस करते थे ना पहले लोग ज़माने में, तो लोग जो दूसरे गाँवों को दूसरे स- देश को जाते थे अ, अपना सामान बेचने के लिए, वहां पर ये लोग जो है सो अ, लोग से वहाँ के लोगों से शादी कर लेते थे, तो वो औरत जो है सो उनको खाना पका के देती थी, ये वो करके देती थी। तो उ- वैसा वो लोग टेम्परेरी शादी करते थे ये लोग। तो फिर उसके बाद शादी करके जो भी ये 6 महीने अपना पूरा सामान बेच लेकर फिर अपने गाँव को, अपने देश को वापिस होते थे। तो श- वो ये शादी इसलिए करते थे ये लोग अपने प्रोस्टिट्यूशन के पास जाना, ये करना, काहे को वो करना, अगर हम शादी कर लिए इससे तो वो हमको खाना भी पका के देंगी, फिर हमारे को
हुँ। ये 3 दिन की शादी होती है?
हाँ, ऐसा वो ये पहले ज़माने में हाँ, पहले ज़माने में ऐसा लोग
3 दिन की शादी होती है? अरे! पहले ज़माने का छोड़ दो ना सैयद साहब, आप बताओ ना 3 दिन की शादी होती है क्या?
हाँ। अ, नहीं, नहीं, ये ये जो है सो गंदगी ये शिया लोग जो है सो अप- स्टिल प्रैक्टिस कर रहे हैं।
अरे! स्टिल का छोड़ दो सैयद साहब, रसूलुल्लाह के बारे में क्या कहोगे?
नहीं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम देखिए इस्लाम में अगर शा- सेक्स आउटसाइड मैरिज करे, तो वो जो है सो पनिशेबल क्राइम है वो, समझे ना?
ये रसूलुल्लाह ने ये ये देखिए, रसूलुल्लाह ने इस चीज़ की इजाज़त दी थी, ये आपके सामने स्क्रीन है। आप शियाओं को कोस रहे हो, आप बाकियों को कोस रहे हो, रसूलुल्लाह को क्या कहेंगे ये बताओ?
हाँ, वो सब हदीसा है। देखिए ये रसूलुल्लाह हाँ, ये
वो बचाने आया है। साहिल भाई, मोहम्मद मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बचाने आया है वो, वो खुद नहीं बचेगा।
हाँ। हुँ।
हाँ, तो
उसको बचाने आया है वो।
हाँ, देखिए देखिए, अल्लाह बोलता कि आउटसाइड सेक्स नहीं कर सकते आप, शादी मत करो।
कोई नहीं। हाँ। तो रसूलुल्लाह अल्लाह की बात नहीं मानते थे?
ऐ- नहीं, ये रसूलुल्लाह के नाम पे ये लोग ऐसा लिख लिए। समझे ना?
नहीं ना, ये गलत तरीका है ना, फिर कुरान कुरान आपको कहाँ से मिला, आसमान से मिला क्या सीधा?
हाँ। देखिए र- रसूलुल्लाह सल्लम वो प- अल्लाह के मुख़ालिफ़ का कोई काम नहीं कर सकते, समझे ना? अ, जब अल्लाह ने बताया
ये नहीं, सुनो, सुनो, मेरी बात सुनो, आप आप जो है हदीसों को नहीं मानते?
ह- मैं हदीसों को मानता हूँ, गंदी हदीसों को नहीं मानता मैं।
नहीं, अच्छा ये बताइए कि र- गंदी हदीसें क्यों है? ये आपको क्यों लगता है कि रसूलुल्लाह ऐसा नहीं कर सकते थे?
हाँ, ये ये देखिए ये आपको दिख रही है ये गंदी हदीस है, राइट? तो ऐसा अ
अरे भाई गंदी हदीस है सुनो मेरी बात सुनो सैयद साहब, मैं ये पूछ रहा हूँ कि रसूलुल्लाह ऐसा नहीं कर सकते थे या ऐसा नहीं बोल सकते थे, ये आपको ऐसा क्यों लगता है?
इसलिए कि अल्लाह बोला कि तुम श- आउटसाइड स- मैरिज के स- सेक्स नहीं कर सकते आप।
ठीक है, अल्लाह ने मतलब हमको भी कानून बहुत कुछ बोलता है, लेकिन हम नहीं पालन करते। हम जो है बहुत से बार जो कानून बनाने वाला होता है, जो नेता होते हैं, वो भी अच्छी-अच्छी बातें करते हैं, लेकिन साथ-साथ में गलत काम भी करते हैं। तो ये आपको क्यों लग रहा है कि रसूलुल्लाह ये नहीं करते होंगे?
हाँ।
हालाँकि आपके पास ये चीज़ें जो आई है, वो खुद मुसलमानों के ज़रिए से ये सब चीज़ें आई है। इसमें ये बहुत सारी छाँट होने के बाद, पूरा फ़िल्ट्रेशन होने के बाद ये हदीसों को ऑथेंटिक कहा गया है, तो आपको क्यों ऐसा लग रहा है कि रसूलुल्लाह ने ये नहीं किया होगा?
हाँ, देखिए अ, ये शिया बोलते ऐसा रसूलुल्लाह बताए, मगर सुन्नी बोलते हैं ऐसा नहीं करे।
ये शिया की नहीं ना, ये सुन, सुन्नी की हदीस है ना, ये सही मुस्लिम की हदीस है।
हाँ, तो ये सब वो लोग लिख लिए सो है, ऐसा प्रैक्टिस होती थी व अरेबिया में।
अरे भाई मेरे को एक बात बताओ, सैयद भाई भी एक बात बताओ, आप आप एक इंसान हैं, ठीक है? आपके 1 लाख फॉलोअर्स है, ओके?
हुँ।
ठीक है? अभी आपने अपनी जिंदगी में अच्छे काम भी किए और साथ में आपने गंदे काम भी किए, ठीक है?
जी।
अभी आपके जो फॉलोअर थे उन्होंने आपके बारे में किताबें लिखी कि सैयद साहब जो इतना अच्छा-अच्छा काम किए, ये किए, वो किए, और साथ में आपने जाके जो-जो गंदी हरकत की थी आपने, तो वो भी उन्होंने बताया। अभी 200 साल के बाद जो आपके चाहने वाले हैं वो अगर ये बोलेंगे कि भाई सैयद साहब ने ये काम किया ही नहीं, तो ये सही है क्या गलत है?
यही पत ये यही तो बता रहा हूँ जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम पर
नहीं, पहले इसका जवाब दीजिए। अरे भाई तुम्हारे नाम पर अगर कोई ये कहेगा कि नहीं सैयद साहब ने ये काम किया ही नहीं, सैयद साहब बहुत अच्छे थे, लेकिन तुमने वो काम किया था, तो अगर कोई 200 साल बाद बोले कि सैयद साहब के जितने बुरे काम हैं हम उसको मानेंगे नहीं, तो ये सही तरीका है?
अगर मैं वो काम करा ही नहीं, तो फिर वो कैसा मेरे को इल्ज़ाम लगाते हैं?
हाँ, तो आप एग्जैक्टली, तो आपको कैसे पता है कि रसूलुल्लाह ने ये काम किया ही नहीं? आप तो उस जमाने में थे नहीं।
तो आपको उसको कुरान को देखना पड़ेगा, तो पता चलेगा आपको ये जो टेम्पररी मैरिज है, क्या अल्लाह प- अ- अल्लाह रखा है ये टेम्पररी मैरिज इस्लाम में?
नहीं, नहीं। सुनो मेरी बात सुनो। मेरी मेरी बात सुनो, टेम्पररी मैरिज मैं कुरान में भी आपको दिखा दूंगा। मैं ये बोल रहा हूं, मेरा पॉइंट ये है कि रसूलुल्लाह गलत काम नहीं करेंगे, ये आपको फॉर श्योर कैसे पता है? क्यों नहीं कर सकते?
तो वही तो बता रहा हूँ रसूल अल्लाह
मीनवाइल एक मिनट रुकिएगा, साइसीवा कह रहे हैं men have rewarding career in Islam. Fact and logic कह रहे हैं you are logic, you are great. बहुत बहुत शुक्रिया सर आपके इस कंट्रीब्यूशन का। 1500 लोग देख रहे हैं यार, आप सभी से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक और शेयर करें। एक मिनट रुकिएगा जी।
हाँ।
तो रसूलुल्लाह ऐसा काम नहीं करेंगे, ये आपको कैसे पता है?
ये देखिए साहब, अल्लाह जो है सो मुसलमानों को चार शादी करने की इजाजत देता है। फिर फिर ये टेम्पररी मैरिज को, को अल्लाह ब- बोला है कि टेम्पररी मैरिज करो उसमें।
हाँ। अल्लाह बोला या नहीं बोला वो छोड़ दो यार, मैं कह रहा हूं रसूलुल्लाह ने ये नहीं कहा होगा, रसूलुल्लाह ने गलत काम नहीं किया, ये आप कैसे कह सकते हैं? आप तो उस जमाने में थे नहीं।
हाँ, ये रसूल अल्लाह बगैर रसूल अल्लाह बगैर अल्लाह के कोई बात नहीं बोल सकते, उनके हक में कोई चीज नहीं बोल सकते।
ये इतना हाँ। क्यों नहीं बोल सकते? क्यों नहीं बोल सकते?
इसलिए कि उनका उनका काम नहीं है लॉ बनाने का, कानून बनाने का उनका काम नहीं है वो अल्लाह।
किसने बोला? अरे उस सुनो मेरी बात, उनका काम नहीं है या है वो नहीं पूछ रहा हूं। रसूलुल्लाह ने गलत काम नहीं किया, ये आप 110 टक्का कैसे बोल सकते हो, वो पूछ रहा हूं मैं।
वो तो कुरान को पढ़े तो आपको पता चलता है ये गलत काम है, टेम्पररी मैरिज जो है सो ये गलत काम है और जो है सो रसूल अल्लाह बोला कि 4 शादी करो तुम, उसमें जो है सो टेम्पररी का कुछ ज़िक्र नहीं किया।
हम्म। मेरी बात का जवाब तुम नहीं दे रहे यार, मेरी बात का जवाब तुम नहीं दे रहे। मैं ये कह रहा हूं कि रसूलुल्लाह गलत काम नहीं करते थे, ये तुम 110 टक्का कैसे बोल सकते हो? इसका जवाब दो प्लीज।
हाँ, तो मैं यही बता रहा हूँ आपको तो रसूल अल्लाह ऐसे काम
अभी अभी जो बाबा राम रहीम है, उनके फॉलोअर्स अभी पता है ना बाबा राम रहीम किधर है?
हाँ, हाँ।
किधर है अभी?
हाँ, कि वो जेल में है शायद ना वो?
जेल में है ना, है ना?
हाँ।
बहुत सारे कांड किए ना
हाँ। अच अच्छा।
बाबा राम रहीम साहब ने,
अच्छा हाँ, किए, किए, किए।
किए क्या नहीं किए? अब उनके जो मानने वाले हैं, चाहने वाले हैं, वो बोलेंगे नहीं उन्होंने गलत काम किया ही नहीं, हमारे बाबा राम रहीम जो है वो कभी गलत काम कर ही नहीं सकते, ऐसा बोलेंगे तो चलेगा?
नहीं, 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 नहीं।
नहीं ना। तो उसी तरीके से रसूलुल्लाह ने गलत काम किया या गलत हिदायत दी, आप कहो, कहोगे कि मैं मानूंगा ही नहीं, तो ये क्या, क्या ये तो आपकी जिद है।
अच्छा, मैं आपको एक बात बताता हूँ, ये शिया लोग बोलते हैं ना वो है ये ह हलाल है अ, टेम्पररी मैरिज क्या म क्या हुसैन स हुसैन जो है सो टेम्पररी मैरिज करते थे? क्या अली जो है सो टेम्पररी मैरिज करते थे, मुता मैरिज करते थे?
अरे रसूलुल्लाह ने अलाउ किया ना भाई सैयद साहब, क्यों आप दिमाग पूरा दिमाग फोड़ दोगे मेरा?
अरे भाई, ये ट मुता हाँ, मुता मैरिज जो है सो इस्लाम से पहले प्रैक्टिस होती थी इसकी।
रसूलुल्लाह ने किया ना, ठीक है ना, तो रसूलुल्लाह ने भी किया ना, रसूलुल्लाह ने इजाजत दी ना, हदीस है सामने।
वो रसूल अल्लाह का उ उनका हक ही नहीं है कि इसको इजाज़त दे या ना दे। सिर्फ़ अल्लाह ही कर सक वो
रसूलुल्लाह ने दिए ना, लेकिन अरे इजाजत नहीं है लेकिन दिए ना उन्होंने।
हाँ, वो हदीसों में लिख लिया गया है वैसा, मगर वो सच बात थोड़ी है वो।
हाँ, तो आप क्यों नहीं मानोगे?
झूठ तो नहीं लिख लिया गया होगा ना, सारी बात सच लिखा, उनकी तारीफें लिखी गई है, तो फिर ये बुराई तो ऐसे ही नहीं लिख दिए होंगे।
हाँ। हाँ।
जब
हाँ, देखिए
हम्म।
तारीफें सच है उनकी तो फिर ये बुराई कैसे अलग हो सकती है?
आप हाँ, व शिया बोलते हैं उनकी हदीस सही है, सुन्नी बोलते हैं उनकी हदीस सही है। तो आप ये बताइए किसकी हदीस सही है? दोनों की हदीसें स गलत है। ये सब बना लिए सब अपने हाथ से।
क्यों गलत है, मैं वही पूछ रहा हूं। तो कुरान कैसा सही हो गया?
देखिए ये अब ये गलती है तो ये हाँ।
एक मिनट रुकिएगा, एक एक मिनट रुको यार, एक मिनट रुको। एमएसजी ने 159 डॉलर का कंट्रीब्यूशन किया है, बहुत बहुत शुक्रिया एमएसजी। कह रहे keep up the great work Sahil, respect, बहुत बहुत शुक्रिया। विनोद जी चैनल के नए मेंबर बने हैं, बहुत बहुत शुक्रिया। और इवेंजलिन कह रहे रसूलुल्लाह तो बड़े रसूल उल्लू निकले। एक मिनट, मैं आपको कुरान से भी बता देता हूं, एक मिनट दीजिएगा।
ये देखो, इसमें जो सूरह निसा की आयत नंबर 24 है, आप उसमें देखिए इस्तमतातुम का लफ्ज इस्तेमाल हुआ है, तुमने फायदा हासिल किया, है ना। ये देखो
हाँ। भाई क्या क्या आप मेरे को इंग्लिश में देंगे ये?
इंग्लिश में लो, इंग्लिश में दे देता हूं, ये देखो,
हाँ।
ये देखो, but it is lawful for you to seek out all women except these, offering them your wealth and the protection of wedlock rather than using them for the unfettered satisfaction of lust. And in exchange of what you enjoy by marrying them, pay their bi-, uh, bridal due as an obligation.
हाँ, तो हाँ, तो ये क्या बोल रहा है ये?
यहाँ पे जो लफ्ज इस्तेमाल हुआ है वो है इस्तमतातुम।
हाँ, तो अब ये बता ये बोल रहा है अल्लाह के अ, बाहर श बगैर शादी के तुम सेक्स नहीं कर सकते, अनलॉफुल हो गई वो।
तो मुता में भी, अरे तो मुता में भी शादी होती है, मुता में भी शादी होती है, निकाह ही होता है, कॉन्ट्रैक्ट होता है।
मुता भी जो अ, नहीं अ, शादी अ, शादी ऐसे ही नहीं होती, पहले से इरादा कर लिए कि मैं उसको तलाक दे दूँगा, वो शादी नहीं हुई वो।
तो ये मैं कह रहा हूं ना, ये कहां से लेके आए तुम? कुरान की आयत बता दीजिए।
हाँ, ये देखिए अब ये शिया की हदीस आप किसकी हदीस को मानते हैं आप? शिया की हदीस मानते हैं या सुन्नी की हदीस मानते हैं आप ये बताइए?
मैं, मेरे भाई, मैं तुमने, तुमको कुरान की आयत बताया और रसूलुल्लाह की हदीस बताया। अगर तुमको अभी नहीं मानना है तो तुमको ना कुरान मानना चाहिए ना हदीसों को मानना चाहिए, समझ रहे आप?
ये देखिए, अब वो जो आयत बताए हैं उसमें, क्या वो आयत में ये बोला है कि
ठीक है, आप रुकिए, आप रुकिए। है उसमें इस्तमतातुम का जो अल्फाज है उसमें, और देखिए कि आप उनको उनके पैसे दीजिए, ये देखिए, and in exchange of what you enjoy by marrying them, pay their bridal due as an obligation.
हाँ, वो मेहर है वो मेहर है वो।
हाँ, but there is no, but there is no blame on you if you mutually agree to alter the settlement after it has been made.
हाँ, वो मेहर है वो।
आप सेटलमेंट कर सकते हो।
हाँ, बाद में मेहर है अगर आप सेटल कर सके, मेहर है वो।
हाँ, तो इसमें भी, इसमें भी ये देखो, इसमें भी मेहर ही है, मिलता है ना भाई।
मुता में भी मेहर मिलता है ना, मेहर देना पड़ता है।
अच्छा मुता आप हाँ। अच्छा मुता सिर्फ़ सेक्स स्लेव से करते हैं क्या बगैर उसके भी ये आयत में बताया है कि बगैर सेक्स स्लेव के कर सकते हैं?
कोई भी औरत से, कोई भी कोई भी मोमिन औरत से आप मुता कर सकते थे रसूलुल्लाह के ज़माने में।
हाँ? अरे ये तो स तुम तुम तो ये बोल रहे हैं ये तुम तो ये बोलते हैं इसमें तो सेक्स स्लेव है वो, फिर ये बोलते हैं कि मुता मैरिज है उसमें।
मैंने कब कहा?
आप तो दोनों भी बताते हैं, यही आय यही आयत यूज़ करके आप बोलते हैं कि ये सेक्स स्लेव है, फिर दूस यही आयत लेके आप यूज़ बोल रहे हैं कि मुता मैरिज है।
मुता में आप रस सुनो, सुनो, मेरी बात सुनो। मेरी मेरी बात सुनो सैयद साहब, मुता जो है आप एक आम मोमिना से, मुस्लिम औरत से शादी कर सकते हैं।
हाँ।
और मेहर उसमें भी देना पड़ता है आपको, आप उसमें अ, एक कपड़ा दे सकते हैं, चादर दे सकते हैं, इस तरीके से आप कुछ भी देके कर सकते हैं।
हाँ, तो ये आयत में मुता मैरिज का बता रहा?
मुझे ये समझ में नहीं आता कि आप लोग हर चीज़ है ना इसमें हर तरीके के मैरिज की बता रहा है।
ये हाँ, ये हाँ, ये ये आयत में मुता मैरिज है या सेक्स स्लेव है इसमें?
हुँ।
ये बताइए आप।
इसमें सेक्स अरे भाई इसमें नॉर्मल सेक्स स्लेव की बात नहीं हो रही है, इसमें आप किसी को भी ले सकते हो।
ओ, तो फिर ये आयत में ऐसे मुता मैरिज है इसमें, सेक्स स्लेव नहीं है। पोसेस राइट हैंड पोसेस नहीं है इसमें, हाँ?
हाँ, मुता मैरिज की बात हो रही है।
अरे भाई, कुछ ये एक बात बताओ ये सेक्स स्लेव है या मुता मैरिज है, दोनों भी कहाँ से एक ही हो सकता?
भाई, मेरे भाई आपको अक्ल नाम की चीज़ है सैयद साहब।
हाँ, हाँ।
आप एक काम करिए, ये 424 जाके देख लीजिए और जो हदीस बताया वो देख लीजिए, उसके बाद आप आइएगा, ठीक है?
अच्छ अच्छी बात है।
सर का फोड़ा है यार ये सैयद साहब। ओके नॉन मोमिन प्लीज ना जुड़े। कहाँ है आज हमारे मोमिन भाई? कौन बचाएगा रसूलुल्लाह की ऐसी हिदायतों को? गर्मी बहुत हो रही है यार इधर।
जी साहिल भाई।
अच्छा ये है want to be ex Muslim भाई फारिग हो गए?
जी भाई, बहुत देर से सैयद साहब ने और बहुत फारिग करवा दिया।
अरे दिमाग का फोड़ा कर दिया सैयद साहब ने तो।
<laughs> तो भाई आपको, आप तो हर बार उनको बड़े शौक से लेते हो <laughs> और पता नहीं क्या करवाते।
पहले बोलते तो तुम अच्छा कर रहे हो, अच्छा है, इनको ऐसा करो, इनकी बजाओ, ये करो, और साथ में हमारी बजा देते हो।
अरे
<laughs>
<laughs>
जी जनाब बताइए, आप आपका क्या सीन है बताइए, मोमिन है कैसा क्या है, निकल गए आप, फारिग हो गए, कुछ पढ़ के सुनाइए।
हाँ। भाई मोमिन ही हूँ और अभी वजू वजू किया नहीं है। आप अ, अल्लाह की कसम मैं मोमिन ही हूँ।
हम्म।
अब आप अ, चाहें तो आप मुझे टॉपिक बता सकते हैं और सु- पढ़ के सुनाना मजबूरी हो तो सुना देता हूँ आपको।
हम्म। जी। नहीं दरूद सुनो, दरूद दर हाँ जी जी सुनाइए।
मैं आपको अल्हम्दु सुना देता हूँ और
जी सुनाइए।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अर्रहमानिर्रहीम। मालिक यौमिद्दीन। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। इहदिनस सिरातल मुस्तकीम। सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दालीन। आमीन।
अरे वाह! दरूद?
भाई दरूद शरीफ में बहुत छोटा वाला वो दरूद इब्राहिम मैं नहीं पढ़ता हूँ, मेरे मतलब उस प्रैक्टिस में नहीं है। मैं जो है छोटा सा अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना मौलाना मुहम्मद बारिक वसल्लम, बस इतना वाला पढ़ता हूँ।
हम्म। हम्म।
वो दरूद इब्राहिम भी मुझे आता है, लेकिन वो मैं उसमें होता रहता हूँ ना कुछ, तो इसलिए मैं उसको मेरी प्रैक्टिस में ज़्यादा नहीं है, ठीक है। और आपको कुल हो अल्लाह अहद भी बता सकता हूँ, इन नमाज पढ़ता हूँ भाई, गिनी चुनी चार पांच आयतें जो उन्हीं को रिपीट करता रहता हूँ।
ओके, नमाज़ वमाज़ नहीं पढ़ते आप? तो उसमें तो दरूद पढ़ना पड़ता है ना, दरूद इब्राहिमी।
मैं दरूद इब्राहिम नहीं पढ़ के मैं यही वाला दरूद पढ़ता हूँ।
अच्छा।
हम्म।
कौन सा वाला दरूद पढ़ते हैं आप?
यही जो अभी मैंने आपको बताया, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना मौलाना मुहम्मद बारिक वसल्लम।
ओके, ठीक है। क्या कहेंगे आप आज के स्ट्रीम के बारे में?
हम्म। बताइए, मुझे पता नहीं, शायद आप कुछ कह रहे थे कि कैसे आप अ, बताएंगे कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नेक इंसान थे, नेक रूह थे, ऐसा ही कुछ है क्या?
हम्म। रसूलुल्लाह ने, ये देखिए मैं आपके सामने हदीस पेश कर देता हूँ।
हम्म। भाई
रसूलुल्लाह एक बेस्ट रोल मॉडल है और यहाँ पे देखिए कि क्या कहते हैं, मोहम्मद बिन अब्दुल्ला हजरत, हाँ, हज़रत अब्दुल्ला से रिवायत है कि हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ गज़वात में शिरकत करते थे और हमारे साथ औरतें ना होती थी।
हम्म
हमने अर्ज़ किया, क्या हम खस्सी ना हो जाएं? आपने हमें इससे रोक दिया, फिर हमें इजाज़त दी कि हम किसी औरत से कपड़े के बदले मुकर्ररा मुद्दत तक के लिए निकाह कर ले।
हम्म
फिर हज़रत अब्दुल्ला ने आयत तिलावत की, ऐ ईमान वालो, पाकीज़ा चीज़ों को हराम ना करो जिन्हें अल्लाह ने तुम्हारे लिए हलाल किया है, और ना हद से तजावुज़ करो, बेशक अल्लाह तजावुज़ करने वालों को पसंद नहीं करता।
हम्म हम्म हम्म
तो यहाँ पे सहाबा जो है उनको सेक्सुअल जो रिक्वायरमेंट थी औरतों के ना होने के वजह से बर्दाश्त नहीं हो रही थी, तो वो रसूलुल्लाह के पास आए और कह रहे कि हम अपने आप को खसी कर लेते हैं।
हम्म
तो रसूलुल्लाह उससे मना करके उनको कह रहे कि आप जाके टेम्पररी मैरिज करो, तीन दिन की मैरिज करो, चार दिन की करो, उसके बदले कपड़ा दे दो।
हम्म
क्या ये एक अच्छे रोल मॉडल का काम है इस तरीके से लीगल प्रोस्टिट्यूशन करवाना?
हम्म।
साहिल भाई आपसे बहुत टाइम से बात करना चाह रहा था मैं और मैं ऐसे हदीस आप तो जानते हो जो चार और पांच आयतें पढ़ के जो मुसलमान है है ना और अल्हम्दुलिल्लाह मुसलमान है और जो भी जैसे भी जिस तरह से भी निभ रही है काट रहे हैं ठीक है लेकिन अ, ये हदीस क्या जानता होगा वो है कि नहीं लेकिन मुझे मैं मैं आपको बताता हूँ मतलब आप वो आप मैं जानता हूँ आपको ये रेफरेंस वेफरेंस और एडम भाई आप लोग रेफरेंस वाले हो मैं को हम्म, शायद ही इसलिए मैं ज्यादा जुड़ता भी नहीं था sachwala जी के चैनल पर जाता हूँ क्योंकि वहाँ ये सब नहीं चलता तो ये मैं सब
हम्म। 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 ठीक है, लेकिन इस बारे में क्या कहेंगे आप?
हाँ मैं यही कह रहा हूँ मैं ये सब खिचड़ी में नहीं पड़ता मैं बता रहा था कि ये हदीस में क्या हुआ होगा उस वक्त में क्या हुआ होगा किस वजह से नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस अ,
हम्म। क्यों हदीसों में नहीं पढ़ते आप? आप इस्लाम कैसे फॉलो कर सकते बिना हदीसों के?
नहीं मैं क- हाँ सो वो अब एक पहले अलग अलग टॉपिक है और बहुत जो है ना अपने मैं नहीं चाहता हूँ कि जो जनरली exmuslim के चैनल पे होता है टॉपिक चेंज हो जाता है वो नहीं करना चाहता मैं अभी फिलहाल हाँ लेकिन जवाब आपको शॉर्टकट में देता हूँ मेरी सोच अलग है मैं मैं बाकी जो ट्रेडिशनल मुस्लिम्स या ट्रेडिशनल दाढ़ी वाले हैं या ट्रेडिशनल कुछ भी हैं उनकी तरह इस्लाम को भी नहीं समझता हूँ और अल्लाह को भी उस तरह से नहीं समझता हूँ जो मुझे लग यानी भले ही वो आप फिर ये आप और एडम दोनों ऐसा करते हो कि भाई तुम तो एक अलग ही इस्लाम लाए हो ठीक है यार आपको लगता है अलग लाए हैं तो अलग ही लाए नहीं सुनो ना हाँ इस भाई फटाफट फटाफट टॉपिक नहीं चेंज करो इस्लाम बहुत अच्छा है इस्लाम एकदम कूल है शानदार मजेदार शानदार सब बताऊंगा ना वो बात होती चले जाएगी बात होती चले जाएगी
हम्म। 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 क्यों हो इस्लाम में यार? क्यों हो इस्लाम में? हाँ। क्या अच्छा है इस्लाम में? शानदार है। क्या शानदार है इस्लाम में? बताइए ना कुछ अच्छा ये बताइए जो जिसमें कुरान में आपको आप पहले तो ये बताइए हदीसों को मानते ही नहीं।
हाँ
जब ये हदीस को नहीं मानते फिर नमाज कैसे पढ़ते हैं साहिल?
नहीं नहीं मैं मैं वो हाँ, भाई रुकिए ना मैं
हाँ वही मैं जानना चाह रहा हूँ हदीसों को मानते हैं कि नहीं मानते? क्या अपनी मर्जी से कुछ हदीसें ले लिया कुछ नहीं लिया?
नहीं नहीं अरे मैं मैं ये बोल रहा था बहुत ईमानदार इंसान हूँ मेरी बात को समझो मैं ये कह रहा हूँ जिसको चार पांच ही आयतों के दम पे जिसकी पूरी जिंदगी गुजर गई तो उसको कहाँ हदीस के पचड़े में जा रहा है मेरी बात समझ रहे हो ना फिर वही देखो मैं आपको पूरा बोल रहा हूँ लेकिन आप बोलने नहीं दे रहे हो पॉइंट टू पॉइंट बोल रहा हूँ आप बोलने नहीं दे
मेरे भाई सवाल का प्लीज जलेबी ना बनाओ मेरे भाई सुनो मेरी बात प्लीज जलेबी ना बनाओ सीधा पॉइंट टू पॉइंट बात करो। आप हदीसों को मानते हो या नहीं मानते हो भाई प्लीज?
भाई मेरे को जो सब मेरे को अगर मिलेगी पढ़ने को मेरे पास टाइम रहेगा मैं पढ़ूंगा मान भी लूंगा मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता मैं कह रहा हूँ मैं इस खिचड़ी में नहीं पढ़ रहा हूँ क्या
तो ये हदीस का क्या ये हदीस को क्यों नहीं मान रहे हो? ये हदीस को क्यों नहीं मानते हो?
नहीं क्योंकि मैंने कभी जिंदगी में नहीं जाना कि हदीस कैसी किस तरह कौन सी लिखी गई कौन सी ज़ईफ होती है कौन सा क्या होता है ऐसी ज़ईफ किसको बोलते हैं किसको स्ट्रांग बोलते हैं सुनिए ना यार एक मिनट साहिल भाई से बात हो रही किसमें कि, कौन सी स्ट्रांग होती है कौन सी ज़ईफ होती है कौन सी कहाँ के
तो अभी आपके सामने है ना सर, अभी आपके सामने है ना, आप एक बार फिर से पढ़ लीजिए।
ये सही हदीस है भाई।
रावी से और कैसे कैसे आती है हाँ
ओ भाई ये देखो ये सही मुस्लिम की हदीस है। कुरान के बाद सबसे ऑथेंटिक किताब बुखारी उसके बाद मुस्लिम।
जी भाई जी
ये सही मुस्लिम की हदीस है।
जी साहिल भाई
हाँ।
साहिल भाई मैं बोल रहा हूँ, बोलने दीजिए प्लीज, मत करिए एडम जैसा आप। मैं ये कह रहा हूँ।
भाई देखो प्लीज मैं मेरी बात सुनो ना भाई, ये जो अहले चॉइस वाली जलेबी है ना, ये बिल्कुल हमको बर्दाश्त ही नहीं होती।
हाँ।
आप लोगों को क्या करना चाहिए मालूम?
अरे नहीं चॉइस है भाई, आप लोग घबराते क्यों हो?
सुनो मेरी बात सुनो मेरे भाई, मेरे बात मेरे बात मेरी बात सुनो।
अरे एक तुम घबराते बहुत हैं, इतना घबराना नहीं है आप लोगों को यार, आपको भी इंडिया देख रहा है।
सुनो मेरी बात सुनो, मेरी बात सुनो मेरे भाई सुनो।
घबराओ मत। हम्म।
देखो ये जो हरकत है ना आप लोगों की, हम ये नहीं, अरे मेरे भाई रुक जाओ।
मैं सुनो, मैं मोमिन हूँ, अल्लाह की कसम मैं बता रहा हूँ, अल्लाह की कसम खा के कह रहा हूँ भाई, मैं अहले चॉइस नहीं हूँ, मैं मैं बड़ी ईमानदारी बात से बात कर रहा हूँ, इसलिए मैं अपने चैनल पे आपके साथ।
हाँ। तो ये हदीस आपके, सुनो मेरी बात, ये आप डिसाइड करो कि ये हदीस को मानते हो या नहीं मानते हो।
हाँ बोलिए।
अगर आपको पता नहीं है इस हदीस, सु- नहीं नहीं मैं नहीं दे सकता हूँ आपको बोल।
तो बोल तो रहा था, आप बोलने ही नहीं देते हो। मैं बोल रहा हूँ, चलो मान गया मैं, मान मान गया, हाँ ये हदीस को मान गया।
हाँ आप मान गए ना?
हाँ मान गया, अभी बोलो।
हाँ ये आप बताओ। हाँ ये रसूलुल्लाह रस हाँ अब मेरे सवाल का जवाब दो।
अब आगे कुछ बोलूं?
ये रसूलुल्लाह जो है ये लीगल प्रोस्टिट्यूशन क्यों अलाउ कर रहे हैं?
हम्म। हम्म, अब बोलूं क्या?
सवाल का जवाब दो।
<laughs> तो बोल बोल रहा हूँ ना। ये इस हदीस में उस जमाने में किस वक्त क्या हुआ होगा, क्या सिचुएशन रही होगी, वो अल्लाह के नबी जाने।
जवाब दो। हम्म। इसमें लिखा है, सिचुएशन लिखा है, लिखा है सिचुएशन।
हाँ ठीक है। हम्म, हाँ रही होगी, जो सिचुएशन रही होगी, जैसे रही होगी, जो भी हुआ होगा उन्होंने बोला होगा, ठीक है है ना।
हाँ। हाँ। हम्म।
तो
तो लीगल प्रोस्टिट्यूशन अलाउ किए, ये एक अच्छे अच्छे इंसान का काम है।
हाँ एक मिनट सुनो ना, तो फिर क्या हुआ उसके बाद में क्या हुआ?
हम्म।
पूरे जो 200 करोड़ लोग हैं वो सुबह से क्या पैसा लेके जेब में निकल जाते हैं या कपड़ा लेके कि चलो?
वो देखो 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 देखो, सुनो मेरी बात सुनो, ये ये आर्ग्यूमेंट ही नहीं होता।
<laughs> हाँ। मैं
सुनो मेरी बात, मेरी बात सुनो।
मैं नहीं नहीं, मैं मैं तो वांट टू बी exmuslim लिखता हूँ, मैं चाहता हूँ मैं exmuslim होना।
एक इंसान, मेरी बात सुनो, मैं एक एग्जांपल देता हूँ।
मैं आप लोगों को समझूँगा नहीं जब तक ना, मैं समझ नहीं पा रहा हूँ आप लोगों को।
नहीं रुको, मेरी बात सुनो भाई, मेरी बात सुनो भाई, प्लीज मेरी बात सुनो।
हाँ।
ये देखो, आपका आर्ग्यूमेंट कैसा है मालूम है कि भाई एक इंसान जो है वो कह रहा है रेप करो रेप करो रेप करो।
हम्म। हम्म। हम्म।
अच्छा उसकी बात सुन के लोगों को पता है कि इतना घटिया इंसान है, इसकी बात इतनी घटिया है कि ये रेप करने बोल रहा है, हम रेप नहीं करेंगे।
हम्म। हम्म।
तो आप बोल रहे हो कि यार ये रेप करने बोल रहा है तो पब्लिक थोड़ी ना रेप करने निकल जा रही है।
हम्म।
ये कौन सा आर्ग्यूमेंट हो गया? प्रॉब्लम ये है कि इस इंसान ने रेप करने के लिए कहा क्यों?
देखिए। हम्म। भाई मैं आपको अ,
लोग कर रहे नहीं कर रहे सवाल वो नहीं है, इस इंसान ने इजाजत क्यों दी रेप करने की?
हम्म। तो रेप कहाँ है ये? <laughs> ये रेप है?
मैं एक एग्जांपल दे रहा हूं आपको, ये रेप नहीं है, मैं एक एग्जांपल दे रहा हूं।
हाँ। हाँ।
ये प्रोस्टिट्यूशन तो है ना, लीगल प्रोस्टिट्यूशन।
मैं- भाई वैसे तो ये प्रोस्टिट्यूशन भी नहीं है, ठीक है है ना?
हम्म। कैसे नहीं है? तीन दिन की ए, एक मिनट, आप तीन दिन की शादी कर रहे हो, ठीक है, और उसके बदले में आप एक कपड़ा दे रहे हो, कपड़े के बदले आप तीन दिन उसके और मजे लेना है आपको।
नहीं। हाँ। हाँ। हम्म। हम्म। हम्म।
देखिए प्रोस्टिट्यूशन में क्या होता है, प्रोस्टिट्यूट के पास आप क्यों जाते हो?
हम्म। हम्म। हम्म।
हम्म। आप एक बात बताओ कि एक कपड़े के बदले में ये
क्यों जाते हो? अभी जवाब तो दो प्रोस्टिट्यूट के पास। मेरे भाई लाइन लाइन से समझते हैं कि दोनों में क्या फ़र्क है, कितनी सिमिलैरिटी है।
हाँ। ठीक है चलो लाइन से समझते कोई बात नहीं। आज मैं भी सालों बाद आया हूँ छोड़ना नहीं चाहता हूँ आपको बोलो।
हाँ, बहुत शुक्रिया।
क्या?
प्रोस्टिट्यूशन प्रोस्टिट्यूट के पास क्यों जाते हो आप?
हम्म। हम्म। जाते होंगे जो उसी के लिए इकलौती चीज के लिए।
क्यों जाते हो? किस लिए? खुल के बोलिए ना, किस लिए?
नहीं नहीं भाई मैं क्यों बोलूं मैं जाता नहीं तो मैं क्यों बोलूं? <laughs> जो जाते होंगे वो उसके लिए जाते होंगे।
अरे आप नहीं जाते लेकिन इतने बच्चे तो नहीं हो ना दूध पीते कि आपको पता नहीं है कि एक इंसान प्रोस्टिट्यूट के पास क्यों जाता है?
हाँ हाँ। नहीं तो मुझसे क्यों बोल रहे हो भाई कि आप क्यों जाते हो? मैं थोड़ी जाता हूँ।
आप क्यों जाते हो कहाँ बोल रहा हूँ मैं? मैं बोल रहा हूँ कि प्रोस्टिट्यूशन के पास क्यों जाते हैं?
हाँ कि लोग क्यों जाते हैं?
हाँ।
हाँ लोग क्यों जाते हैं? लोग जाते हैं अपनी सेक्सुअल डिजायर्स पूरी करने के लिए।
हम्म।
हम्म।
एग्जैक्टली, अब इधर मैच करते हैं, ये देखिए।
हम्म। हम्म। हम्म।
अब्दुल्ला से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ, हाँ, हज़रत अब्दुल्ला से रिवायत है कि हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ गज़वात में शिर्क करते थे और हमारे साथ औरतें ना होती थी, ठीक है? क्या नहीं होती थी उनके साथ? औरतें ना होती थी।
औरतें। हम्म।
हमने अर्ज किया कि हम खस्सी ना हो जाए, ठीक है?
हम्म।
इनको क्या प्रॉब्लम आ रही थी?
हम्म। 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 किनको?
ये सहाबा को क्या प्रॉब्लम आ रही थी?
नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को? हाँ। हाँ, क्या प्रॉब्लम आ रही थी?
क्या प्रॉब्लम आ रही थी?
जो नेच
हाँ।
अरे जो नेचुरली जो जो प्रोड्यूस होता है वो हो रहा है उसकी वजह से प्रॉब्लम जाती है।
सेक्सुअल इनकी इनको सेक्सुअल डिजायर अपनी निकालना था, अपनी भूख जो है वो निकालना था।
हाँ। हम्म। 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 हम्म।
इनकी भी वही जरूरत थी, प्रोस्टिट्यूशन के पास भी वही जरूरत के लिए जाता है इंसान।
करेक्ट। हम्म।
मैच हो रहा है ना?
हम्म। हम्म।
अच्छा, प्रोस्टिट्यूट के पास आप जाके क्या करते हो? प्रोस्टिट्यूट को हायर करने के लिए उसको पैसा देना पड़ता है,
हम्म।
है ना? आज की तारीख में आप आपको हो सकता है पैसा देना पड़े या वो बोले कि भाई मुझे एक आईफोन दिला दे।
करेक्ट। हम्म। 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 हम्म।
जिसका जो प्रोस्टिट्यूट का जो डिमांड है, जो स्टेटस है, उस हिसाब से वो तुमसे आ, ये करेगी, डिमांड करेगी, ठीक है?
हम्म। हम्म।
यहाँ पे रसूलुल्लाह भी कह रहे हैं कि भाई आप एक कपड़े के बदले जो है वो उनके साथ तीन दिन का टेम्परेरी कॉन्ट्रैक्ट कर लो।
हम्म।
तो ये प्रोस्टिट्यूशन से कम कहाँ है?
ठीक है।
ये भी तो लीगल प्रोस्टिट्यूशन है।
<laughs> लीगल प्रोस्टिट्यूशन होता और सब कुछ आपकी बात सही हो जाती अगर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये कहते कि हाँ ये तरीका बहुत ही अच्छा है और इसको बढ़िया इसको पूरी जिंदगी कंटिन्यू कर लो, ठीक है, हर कोई कर लो, जिसका जो दिल है वो करते रहो।
हाँ। हाँ। हाँ।
मेरी बात समझ में आई?
अरे भाई हद है।
मेरी बात सुनो।
पहले ये बताओ ये कि लीगल प्रोस्टिट्यूशन है क्या नहीं है?
नहीं हद नहीं है, देखो एक एक मेरी बात सुनो। हाँ, एक बात सुनो, हंस के हंस के देखो, हंस के हंस के जीतने की कोशिश मत करो, बहुत हारे हुए इंसान हो तुम।
हंस के जीतने की नहीं, तुम्हारी पोल खुल चुकी है अभी।
नहीं भाई, मेरे भाई, मेरे भाई, मैं बिल्कुल बिल्कुल
इसको प्रोस्टिट्यूशन की तरह मानते हो क्या नहीं मानते हो? ये एक लीगल प्रोस्टिट्यूशन।
मैं मानता ना मैं कब मानता मैं आपको बता तो रहा हूँ मेरे भाई बोल देखो एडम और आपकी सबकी एक ही ट्रिक है।
हाँ।
जहाँ किसी ने जवाब देना शुरू किया वहाँ आपकी पटी।
हाँ। क्या फटी?
<laughs> तो बहुत टेंशन हाँ तो जो है वो हंसने लग जाते हैं पागल।
अच्छा मुझे एक बात बताओ।
सुनो ना हंस हाँ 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 बोलो।
एक मिनट एक मिनट मुझे एक बात बताओ मुझे मुझे एक बात बताओ वांट टू बी exmuslim साहब मुझे एक बात बताओ। अभी इतना तो तय हो गया ना कि ये लीगल प्रोस्टिट्यूशन जैसा ही है।
बोलो।
तीन दिन के लिए आप अपनी आप अपनी प्यास भूख हवस को मिटाने के लिए आप कोई प्रोस्टिट्यूट को हायर कर रहे हो यहाँ पे एक मोमिना को हायर कर रहे हो आप कपड़े देकर।
नहीं। भाई
यार तुम्हारी अकल कहाँ चली जाती है यार?
जवान एक बात सुनो ना मेरी बात सुनो ना मेकअप जी।
ये इस्लाम आने के बाद तुम्हारी अकल मर क्यों जाती है?
तुम लोग घबराते क्यों हो यार? एडम जी बहुत घबराते हैं तुम भी घबरा रहे हो।
हम नहीं घबराते, तुम घबराते हो।
सुनो ना sachwala भी जितनी बार मैं गया उसके चैनल पे अभी कल ही परसों की स्ट्रीम में देख लेना।
हम नहीं घबराते भाई। वो वो छोड़ दो आप किधर चैनल पे गए।
सच is the best नाम से जाता हूँ डरता है।
अच्छा मुझे एक बात बताओ, want to be an exmuslim मुझे एक बात बताओ।
एनीवेज सुनो ना घबराओ मत घबराओ मत।
एक एक मिनट अभी आपकी घबराहट मैं निकालता हूँ।
तब
मुझे एक बात बताओ, आपकी बहन, आपकी बेटी
हम्म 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 हम्म
उसके लिए आप ये तीन दिन की शादी जिसको किसी को जैसे मैं मिसाल के तौर पे मेरी सेक्सुअल डिजायर हो रही बहुत, ठीक है?
हम्म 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 हम्म
मुझे गलत काम नहीं करना है, मुझे एक लीगल तरीका चाहिए, ओके?
हम्म हम्म हम्म
मैं आपके पास आता हूँ, आपकी बहन बहुत खूबसूरत है, मुझे बहुत अच्छी लगी।
हम्म हम्म
मैं कह रहा हूँ कहता हूँ कि भाई मुझे रसूलुल्लाह ने अलाउ किया है, आ, मुझे आपकी बहन बहुत पसंद है, मेरी सेक्सुअल डिजायर मैं बंद ये नहीं कर पा रहा हूँ।
हम्म हम्म
मैंने गया था रसूलुल्लाह के पास, कहा मैं या तो खस्सी हो जाता हूँ या तो हिला लेता हूँ, तो रसूलुल्लाह ने दोनों से मना कर दिया।
हम्म हम्म
आपकी बहन मुझे पसंद है, मैं उन, उसको आपकी बहन को एक डिजाइनर कपड़ा देता हूँ, ठीक है?
हम्म हम्म हम्म
मनीष मनीष वर्मा या मनीष शर्मा कौन है वो बड़ा डिजाइनर, वो वो ब्रांड का आपकी बहन को कपड़ा देता हूँ, मुझे तीन दिन के लिए मेरी हवस पूरी करने के लिए दीजिए।
हम्म
दोगे करने?
हम्म। <laughs> बिल्कुल नहीं।
<laughs> घबरा गए?
नहीं ना भैया जी आप बोलने कहाँ देते हो?
हाँ।
आपको तो मैं देख रहा हूँ कितनी देर बोलते हो बोलते रहो ताकि आपको जो है हाँ हाँ।
बोलो ना। बोलो अभी।
तो भाई आप बार बार जो है हम्म, हंस हंस के खैर एनीवेज चलो नहीं तो तो बोलो हाँ छोड़ो चलो छोड़ो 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 चलो छोड़ो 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 आज मैं तुमको नहीं दूँगा पहली बात ठीक है?
हाँ बोलो। हम्म। अरे वो छोड़ दो हंस हंस के, मैंने एक सिचुएशन दिया, उसका जवाब दो। हाँ।
पहली बात तो है ना?
क्या?
हम्म, अरे आज मैं तुम्हारी बात जो है नहीं मानूँगा काट डालूँगा तुमको बात सही है।
क्या? क्यों? क्या? ओए होए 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 काट डालोगे?
भाई तुम लोग जो है एडम और तुम घबराते क्यों इतना घबराते क्यों?
ओए होए होए ए, एक बार रिपीट करो।
किसी को जैसे जो है मुँह से लफ्ज हाँ मैं तुम एडम और तुम
एक एक बार वो रिपीट करो, वो स्टेटमेंट रिपीट करो। नहीं अरे एडम को छोड़ दो, एडम ने आपको क्या ऐसा दर्द दिया है, थोड़ा रुक जाओ, वो स्टेटमेंट रिपीट करो आप।
क्या? अरे मैं बोल रहा हूँ भाई कि तुम अगर आज की डेट में मेरे पास आओगे ये सब बोलने कि तीन दिन तीन दिन मैं तुमको kat Dalunga.
आज की तारीख हाँ। काट डालोगे।
तुम कर अरे फिर घबरा गए।
फट गए।
अरे भाई तुम लोग कैसे अजीब लोग हो।
Want to be exmuslim साहब फट गए, लगा एकदम बराबर जगह पे निशाना लगा, काट डालोगे। अच्छा, अगर मैं
अरे भाई
ये काटने पे काटने पे उतरा है।
रसूलुल्लाह के जमाने में होता,
इतने गरीब टाइप के लोग हो यार तुम लोग। एक बात बताओ, बोलने क्यों नहीं देते हो किसी को? <laughs> बोलने क्यों नहीं देते हो?
सुनो सुनो सुनो, अभी सुनो, अभी सुनो, अभी सुनो, अभी सुनो, अभी सुनो।
तुम लोग, तुम लोग, तुम लोग के अंदर ये डर क्यों है? मतलब जैसे कोई तुमको पता चल जाता है कि एक बंदा आ गया है जो हमारी बजा देगा, उसको बोलने नहीं देते हो, फटाफट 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 कुछ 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 करते चले जाते हो। ये तुम सबके अंदर देखा मैंने, और एडम तो, तुम तो इतने बोलने भी देते हो, एडम तो म्यूट ही मार देता है।
ओ बाप रे बाप, काट डालोगे? क्यों काट डालोगे भाई? अच्छा अच्छा, इतना गुस्सा क्यों आया आपको? आ, अच्छा इतना गुस्सा क्यों आया आपको ये बताओ?
अरे मेरे भाई गुस्सा क्या है, सिचुएशन का जवाब है ना भैया, आप तो अजीब आदमी हो।
क्या जवाब है, क्यों काट डालोगे? अरे क्यों काटोगे ये बताओ,
अरे ये तुम क्या कर रहे हो? एक सिचुएशन जो, अरे भाई तू तीन दिन के लिए आएगा ऐसे बोलेगा भाई मेरे को ऐसी बात बोलेगा तो काटूँगा ना।
क्यों काटोगे? तो तो सहाबा ने भी तो वही बात बोली जो मैं अभी बोल रहा हूं।
तो मैं इसलिए तो बोल रहा हूँ, तुम लोग बोलने कहाँ देते हो किसी को, तुम मजे लेते हो खाली।
बोलो
तुम लोग पैसे कमाने के लिए ऐसा करते हो कि मोमेंट ऐसा बनते चले जाए कि बस पैसे गिरते चले जाए।
बोलो बोलो।
ठीक है,
सहाबा ने भी तो यही कहा ना जो मैं आज कह रहा हूं तुमको।
तो मैं बोल रहा हूँ, मैंने तो शुरुआत ही वहीं से की ना भाई कि
क्या?
साहिल भाई ज्यादा तो ज्यादा तो वही बोल रहा है, आप कहाँ बोलते हो, वही तो
नबी न,
हाँ
बोल रहे हैं ज्यादा,
अरे कहाँ
वही नहीं, ये
फिर भी चिल्ला रहा है।
बोलने देते हो, बीच बीच फिर घुसे देखो, फिर एक, एक छछूंदर बीच में आ गए।
फट चुके हैं। ठीक ठीक है, ठीक है।
एक मिनट।
नहीं ये देखो, ये ये देखो, ये अभी want to be exmuslim साहब, मुझे ये बताइए, एकदम अच्छे से बात कर रहा हूं मैं आपसे।
जी
आपको मैंने सेम सिचुएशन बताया जो सहाबा ने रसूलुल्लाह को बताया, आपने मुझे बोला कि मैं काट दूंगा, ठीक है?
जी जी जी।
हाँ, मेरे सिचुएशन में और सहाबा के सिचुएशन में क्या फर्क है ये बताएं,
फर्क है, एक तो बहुत, हाँ, एक तो, एक तो आप है ना जो मैं, मैं नबी नहीं हूँ और आप जो है सहाबा नहीं हो, ठीक है, पहला फर्क ये है सबसे बड़ा, ठीक है।
क्या फर्क है? अच्छा, ओके, हाँ हाँ।
दूसरा फर्क, दूसरा फर्क ये है
अच्छा, मैं सहाबा होता तो करने देते?
भाई, सब तुम सहाबा होते तो तुम्हारे पास नबी होते, तुम्हारे पास नबी होते तो नबी तुम्हारे लिए तुम तुम्हारे हक में जो और जो बेहतरीन डिसीजन होता वो लेते।
तो
मेरी बात समझ।
अच्छा, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, इसी बात पे जाते, सुनो मेरी बात सुन, इसी बात पे जाते, ठीक है।
हम्म हम्म हम्म
मैं रसूलुल्लाह के जमाने में हूं, मैं सहाबा हूं, ठीक है।
हम्म हम्म हम्म
मेरी सेक्सुअल डिजायर जो है मैं बर्दाश्त नहीं कर पा रहा हूं, मेरे पास कोई ब- बीवी नहीं है, कुछ नहीं है, ठीक है।
हम्म
रसूलुल्लाह के जमाने में हूं मैं, मैं सहाबा हूं और रसूल भी मौजूद है और आप भी मौजूद है, ठीक है।
हम्म हम्म हम्म।
अब ये सिचुएशन वहां लेके आते, या रसूल अल्लाह।